Hello दोस्तों, आपका स्वागत है आज के एक इस नई वीडियो में, जिसमें हम बात करने वाले हैं dominar 250 के बारे में। तो दोस्तों dominar 250 bajaj की तरफ से नई ऑफरिंग है डोमिनार सीरीज़ के अंदर। dominar 400 से बिल्कुल 100% रिजेंबल करती है dominar 250 और इन दोनों के अंदर हमें बहुत ही ज़्यादा कॉमन एलिमेंट्स देखने मिलते हैं। Dominar 250 is powered by 248.77 cc single cylinder engine which is liquid cooled and twin spark. So ये इंजन हमें duke 250 के अंदर भी देखने मिलता है। ये इंजन प्रोड्यूस करता है 27 PS का पावर और 23.5 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। ये इंजन मेटेड है एक 6 स्पीड गियर बॉक्स के साथ। तो दोस्तों dominar 400 और dominar 250 के अंदर जो कॉमन फीचर्स हैं इनके बारे में पहले बात कर लेते हैं, जो है LED headlight, LED tail lamp और LED indicators. Similar muscular दोनों का डिज़ाइन है और दोनों के अंदर भी हमें ट्विन बैरल एग्जॉस्ट सिस्टम देखने मिलता है। दोनों में ही स्प्लिट सीट्स है और फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। तो दोस्तों dominar 250 के अंदर जो है हमें काफ़ी चीज़ें थोड़ी अलग भी देखने मिलती है dominar 400 से। तो दोस्तों वो भी मैं आपको बता देता हूँ। dominar 250 के अंदर जो फ्रंट सस्पेंशन है वो है 37 mm का यूएसडी फोक, जबकि dominar 400 के अंदर 43 mm का यूएसडी फोक है। फ्रंट डिस्क ब्रेक जो है dominar 250 का, उसका साइज़ है 300 mm और dominar 400 का जो डिस्क है उसका साइज़ है 320 mm। दोनों में ही हमें ड्यूअल चैनल एबीएस देखने मिल जाता है। और दोस्तों सबसे ज़्यादा जो डिफरेंस है वो है इन दोनों बाइक्स के टायर में। तो dominar 250 का जो फ्रंट टायर है वो 100 सेक्शन का 17 इंच है और dominar 250 का जो है वो 110 सेक्शन का है जो 17 इंचेस है। और जो रियर टायर है dominar 250 के अंदर थोड़ा स्लिम है जो है 130 सेक्शन और dominar 400 के अंदर जो है वो थोड़ा वाइड है जो है 150 सेक्शन। तो दोस्तों dominar 250, हस्कवर्ना के दोनों 250 और KTM Duke 250 तीनों के अंदर जो सेम इंजन यूज़ किया गया है। तो तीनों में सबसे जो अफोर्डेबल बाइक अभी ये लाइनअप में है वो है dominar 250 जो है 1.6 लैक्स एक शोरूम से। और दोस्तों ये बाइक जो है 99% लोग इसको देखकर dominar 400 ही कहेंगे जब तक इसका dominar 250 वाला लोगो ना देख लें। तो दोस्तों दैट्स अबाउट इट. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इस वीडियो को कर दीजिए लाइक, सब्सक्राइब कर दीजिए इस चैनल को। Bye bye.